Hello friend, welcome to study news. विविधताओं से भरे हमारे देश bharat में कितने ही पर्व ऐसे हैं जो किसी राज्य विशेष को ही नहीं बल्कि पूरे देश को जोड़ते हैं। Uttarakhand का ऐसा ही पारंपरिक पर्व है हरेला। हरेला का अर्थ हरियाली से है, जो प्राकृतिक और मानव को जोड़ने वाला एक लोक पर्व है। इस दिन सुख, समृद्धि और ऐश्वर्य की कामना की जाती है। तो चलिए जानते हैं हरेला पर्व के बारे में। Uttarakhand में सुख, समृद्धि और खुशहाली का पर्व हरेला हर्षोल्लास के साथ मनाया गया है। इस बार हरियाली का प्रतीक हरेला लोक पर्व 16 जुलाई को मनाया गया है। इस पर्व के साथ ही सावन के महीने की शुरुआत हो जाती है। इस पर्व से नौ दिन पहले लोग घर के मंदिर में कई प्रकार का अनाज टोकरियों में बोते हैं। इन टोकरियों में लगभग पाँच से सात प्रकार के अनाज के बीज बोए जाते हैं, जिनमें गेहूँ, जौ, धान, उड़द, सरसों इत्यादि कई प्रकार के होते हैं। इन बोए हुए बीजों में नौ दिनों तक रोज सुबह पानी डालते हैं और दसवें दिन इसे काटा जाता है। इन कटे हुए पौधे को ही हरेला कहते हैं। इन पौधों को हरेला के दिन काटा जाता है। उस दिन घरों में कई प्रकार के मिष्ठान बनाए जाते हैं और भगवान को भोग चढ़ाया जाता है, जिसके बाद पूजा की जाती है। Uttarakhand के कुमाऊं क्षेत्र में हरेला पर्व को विशेष तौर पर मनाया जाता है। हरेला पर्व पर्यावरण संरक्षण का त्यौहार है। वनों से हमें अनेक लाभ मिलते हैं, अनेक प्रकार की औषधियाँ मिलती हैं। इस पर्व पर फलदार और कृषि उपयोगी पौधे लगाने की परंपरा है और इस त्यौहार को ऋतुओं के प्रतीक के रूप में भी मनाया जाता है। ये हिंदू त्यौहार वर्ष में तीन बार आता है, चैत मास में, श्रावण में और अश्विनी में। अश्विनी में नवरात्र के पहले दिन से ये त्यौहार मनाया जाता है और दशहरा के दिन फसल काट के पूजा की जाती है और श्रावण में ये त्यौहार विशेष धूमधाम से मनाया जाता है। जैसा कि हम सभी जानते हैं कि श्रावण माह भगवान भोले शंकर का प्रिय माह है, इसीलिए हरेला के इस पर्व को कहीं-कहीं हर काली के नाम से जाना जाता है और इसमें भगवान शंकर और माता Parvati की पूजा की जाती है। ये त्यौहार Uttarakhand के अलावा हिमाचल प्रदेश में भी हरियाली के पर्व के रूप में मनाया जाता है। तो ये थी हरेला पर्व से जुड़ी important information. So thanks for watching this video. Please like, subscribe and comment.